नमस्कार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। मैं Anshu Sheoran, PGT mathematics, G triple S Mujedi, district Faridabad से शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक आज का टॉपिक है त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल आप पिछली कक्षाओं में भी पढ़ चुके हैं। पिछली कक्षाओं में आपने पढ़ा था, यदि आपको आधार या आधार और शीर्षलंब दिया हो तो फिर आप त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। तो इस चीज, इस परिस्थिति में त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं हम? त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो हम निकालते हैं, सूत्र होता है आपके पास, अगर आधार और शीर्षलंब दिए हों तो, तो वो होता है एक बटे दो आधार गुणा आधार गुणा शीर्षलंब। तो यदि आपके पास इस तरह से आता है शीर्षलंब, ठीक है, यदि आधार और शीर्षलंब दिए हों तब आप पिछली कक्षाओं में इसे कर चुके हैं। अब अगर आपके पास तीनों भुजाएं दी हों, तीनों भुजाओं के माप दिए हो, तो आप किससे, किस कौन सा सूत्र लगाओगे? हीरोन का सूत्र। हीरोन का सूत्र से भी आप त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हो। लेकिन यदि आपको निर्देशांक दिए हुए हों तो आप किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, ये आज की इस प्रश्नावली में हम सीखेंगे। तो लेते हैं सबसे पहले x के निर्देशांक। कोई त्रिभुज लेते हैं हम ए बी सी, जिसमें आपको ए बी सी के निर्देशांक आपको दिए हुए होंगे। तो यहाँ पर बनाते हैं हम एक त्रिभुज। एक त्रिभुज है हमारी ए बी सी। ए के जो निर्देशांक हैं वो आपको दिए हुए हैं एक्स वन और वाई वन। जो बी है इसके निर्देशांक आपको दिए हुए हैं, बी के जो निर्देशांक हैं वो हम लिखेंगे ऊपर X two comma Y two, और सी के भी ऊपर ही लिखेंगे, ये हैं X three comma Y three. अब आपको इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है ए बी सी का। अब क्योंकि निर्देशांक दिए हैं इसीलिए अब हम क्या करते हैं, एक बार लंब खींचते हैं। बी से इस वाई एक्सिस के, वाई अक्ष के जो पैरेलल है, ये आपका वाई अक्ष है, इसके समांतर एक सीधी रेखा हम खींचेंगे और इसको हम नाम देंगे क्या, बी क्यू। उसी तरह से ए से भी इस वाई अक्ष के समांतर ही एक और रेखा खींचेंगे, उसका नाम हम रखेंगे ए पी हो जाएगी ये। और इसी तरह से सी से भी एक रेखा वाई अक्ष के समांतर ही खींचेंगे और इसका हम नाम रखेंगे यहाँ पर इस बिंदु का आर.
ये आ गए हमारे यहाँ। अब आप यहाँ देखिए, आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है ए बी सी का। ए बी सी का क्षेत्रफल निकालने के लिए अब आपको, मैं यहाँ लिखती हूँ, यहाँ देखेंगे आप त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल किसका निकालें। ए बी सी का क्षेत्रफल निकालने के लिए यदि आप ए बी क्यू पी, ये वाला जो समलंब बन रहा है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक वाला, इस समलंब का क्षेत्रफल प्लस समलंब A P R C, A P R C मतलब ये पूरा, इस पूरे का क्षेत्रफल और इसका क्षेत्रफल दोनों को जोड़कर यदि इस नीचे वाले इस, इस पूरे का यहाँ से लेकर यहाँ तक इस पूरे का माइनस कर देंगे तो ऊपर त्रिभुज वाला क्षेत्रफल बच जाएगा। और समलंब का क्षेत्रफल हमें पता है क्या होता है, तो हम इसी पे बेस्ड काम करेंगे अब। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इन दोनों समलंब का क्षेत्रफल जोड़ेंगे। कौन सा समलंब, समलंब हो गया पहला तो हमारा A B, A B Q P, A B Q P का क्षेत्रफल। दूसरा जो बड़े वाला समलंब था वो कौन सा था, समलंब कौन सा है वो, A P R C, A P R C का क्षेत्रफल। और उसके बाद इसमें से माइनस क्या कर दें, जो ये नीचे नीचे वाला है त्रिभुज को छोड़कर जो बचा है वो, ये माइनस होते ही सिर्फ ऊपर वाला हमारे पास बच जाएगा। तो ऊपर वाला कौन सा है, सब नीचे वाला कौन सा है, ये जो बचा है बड़े वाला समलंब B, B C Q R, B C Q R का क्षेत्रफल। ठीक है, ये हो गया माइनस। ये माइनस होने के बाद ऊपर आपके पास त्रिभुज का क्षेत्रफल बचेगा। अब बात ये आती है कि त्रिभुज समलंब का क्षेत्रफल अब आपको निकालना है। समलंब के क्षेत्रफल का सूत्र होता है, किसी समलंब का क्षेत्रफल होता है उसकी समांतर जो भुजाएं हैं उनका योग और गुणा में उनके बीच की दूरी। ठीक है, तो अगर ए बी क्यू पी की बात करें तो ये होता है एक बटे दो। ए बी क्यू पी की समांतर भुजाएं कौन सी हैं, बी क्यू और ये ए पी। ठीक है, तो ये हो गया B Q plus A P, समांतर भुजाएं क्योंकि दोनों ही वाई एक्स के समांतर हैं। वाई एक्स के समांतर अगर दो भुजाएं हैं इसका मतलब वो आपस में भी समांतर हैं। और गुणा में क्या होगा, इनके बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी कौन सी है, ये क्यू से लेकर पी तक की दूरी, तो यहाँ आ जाएगा क्यू पी प्लस अगला लो एक बटे दो, समांतर भुजाएं कौन सी हैं इसकी, ए पी और सी आर, A P plus C R और इनके बीच की दूरी कितनी है? यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी पी आर और माइनस कर देंगे हम एक बटे दो। नीचे वाले की समांतर भुजाएँ, इस नीचे वाले की समांतर भुजाएँ कौन सी हैं? बी क्यू और यहाँ से सी आर। ये हो जाएगा B Q plus C R और यहाँ पर इनके बीच की दूरी कितनी है? यहाँ क्यू से लेकर आर तक की दूरी क्यू आर। इतना होने के बाद अब आप इनके जो निर्देशांक हैं वो आपको पता है। निर्देशांक आप रखेंगे बी क्यू, बी क्यू कितना है? बी क्यू यहाँ से यहाँ, यहाँ पर वाई कोऑर्डिनेट कितना है आपका? वाई को अगर आप देखेंगे यहाँ तो ये आपका वाई बी पर एक्स टू वाई टू था, तो यहाँ वाई कितना है? वाई टू। तो इसका मतलब बी क्यू की जगह आप क्या रखेंगे? वाई टू रखेंगे। ये हो गया आपका वाई टू। अगला ए पी, ए पी कितना है? यहाँ से लेकर इस बिंदु से लेकर नीचे तक पी तक, ठीक है। और यहाँ वाई का निर्देशांक कितना है? वाई वन। तो ये हो गया आपके पास Y two plus Y one और अंदर बच गया आपका कितना है? क्यू पी। क्यू पी कितना है? यहाँ से लेकर यहाँ तक का जोड़ करके, मतलब इस ओ बिंदु से, मूल बिंदु से लेकर पी तक का जोड़, ओ से लेकर पी तक कितना है? एक्स, एक्स वन। इसमें से ओ से लेकर क्यू तक का वाला माइनस कर देंगे, मतलब एक्स टू। तो यहाँ कितना आएगा इसके साथ में? X one minus X two, ये हो गया X one minus X two plus, अब अगले पे आओ, एक बटे दो, ये कितना है? ए पी। ए पी कितना हो जाएगा हमारा? ए से लेकर पी तक की दूरी कितनी है? पी यहाँ पर है, ये वाला, ये वाला बिंदु पी है ये। तो पी, अगर पी तक की दूरी देखनी है आपको, यहाँ पर ए पी जो है वाई वन है, यहाँ पर वाई वन पर है, तो वाई वन और अगला हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका वाई थ्री, ठीक है। और जो पूछा है आगे आपसे पी आर, पी आर कितना है? पी से लेकर आर तक की दूरी कितनी हो जाएगी आपकी, इसमें से इसको माइनस कर देंगे आप, तो जो पी आर है वो आ जाएगा आपका X three minus X one, ये वाली दूरी पी आर ये वाली दूरी है। तो यहाँ पर पूरा कितना हो रहा है? एक्स थ्री, और एक्स थ्री में से अगर यहाँ यहाँ तक वाला घटा देंगे तो वो हो जाएगा एक्स वन। अब इस पूरे में से माइनस बड़े इस समलंब का क्षेत्रफल, तो माइनस में आ गया आपके पास Y two plus Y three और इधर आएगा x three minus x two. ठीक है, इतना हो गया। अब आप इसको हल करेंगे। जब हल करेंगे तो जो जो कटते हैं उन्हें आप काट लेंगे। तो यहाँ से आपके पास बचेगा, अगर हम देखें तो एक्स वन के साथ कौन कौन है? एक्स वन के साथ यहाँ से एक तो वाई टू है, यहाँ से एक्स वन के साथ यहाँ से वाई थ्री है। ठीक है तो अगर एक्स वन आप कॉमन निकालेंगे तो एक्स वन के साथ अंदर कौन कौन आएगा? Y two minus Y three. ठीक है, इसी तरह से प्लस एक्स टू के साथ कौन कौन आएगा? Y three minus Y one और प्लस एक्स थ्री के साथ कौन कौन आएगा? Y one minus Y two. ये आपका क्या आ गया? इसका क्षेत्रफल आ गया। अब आप ये देखिए कि ये जब क्षेत्रफल आया है किसी त्रिभुज का, यदि उसके निर्देशांक कौन कौन से दिए हुए हैं, X one Y one, X two Y two और एक्स थ्री वाई थ्री, अगर इस तरह के निर्देशांक दिए हैं तो आप त्रिभुज का क्षेत्रफल इस सूत्र से निकाल सकते हो। ठीक है, सूत्र आसान करना बहुत ही आसान, याद करना बहुत ही आसान है, क्योंकि यहाँ पर एक बार तो देखो पहले एक बटे दो तो लगेगा, एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री। अब माइनस क्या होगा, अब ये देखिए वन टू थ्री ऐसे आएंगे। अगर वन को बाहर ले लिया तो टू में से थ्री माइनस होगा। ठीक है, टू को बाहर ले लिया तो थ्री में से वन, साइकिलिक ऑर्डर में चलेगा, जैसे साइकिल का पहिया चलता है ना वैसे ही, तो थ्री में से वन माइनस हो जाएगा। अगर थ्री को ले लिया तो फिर क्या होगा, देखो वन में से टू माइनस, ऐसे ऑर्डर ऐसे ही चलेगा साइकिल की तरह से। तो इसको याद करना आपके लिए बहुत आसान है। अब अगर ये सूत्र आपका समझ में आ जाता है तो अब हम इसी पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार उदाहरण में से। उदाहरण जो अगला दिया है, उदाहरण नंबर ग्यारह, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिए जिसके शीर्ष आपको दिए गए हैं। शीर्ष कौन कौन से हैं? एक माइनस एक, माइनस चार छः और माइनस तीन माइनस पाँच। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालते हैं। सीधा सीधा है, इसमें तो कुछ घुमा फिरा के भी आपसे नहीं पूछा है, सीधे शीर्ष दिए हैं और क्षेत्रफल पूछा है। तो जब शीर्ष दिए हों क्षेत्रफल पूछे तो सीधा सूत्र में हम रखेंगे। सूत्र इधर आपके पास लिखा हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं। आपके इसमें जो बुक मैंने खोल रखी है आपकी एनसीईआरटी की बुक है, सूत्र लिखा हुआ है। तो अगर आपसे इसने कहा है कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिए जिसके शीर्ष कौन कौन से हैं, एक माइनस एक, यहाँ पर है एक माइनस चार और छः, और तीसरा है आपके पास माइनस तीन और माइनस पाँच। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, एक बटे दो अब यहाँ सूत्र में रखिए सीधा। सूत्र क्या था? पहले एक्स वन, ये हो गया एक्स वन वाई वन, इनको ऐसे रख लो या आप यहाँ अगर दिक्कत होती है तो X one Y one, X two Y two और ये हो जाएगा एक्स थ्री और वाई थ्री। तो पहले क्या रखते हैं? एक्स वन वन, अंदर कितना हो जाएगा? Y two minus Y three, तो सिक्स माइनस माइनस फाइव, ठीक है, एक्स टू माइनस तो ये हो गया प्लस फोर और आगे नेक्स्ट हमारा हो जाएगा, इसके बाहर एक ब्रैकेट आएगी ये वाली, X one Y two minus Y three plus, अब आएगा एक्स टू, एक्स टू कितना है आपका? माइनस फोर, एक्स टू आने के बाद अंदर कितना आता है? Y three minus Y one, Y three कितना है? Minus five, minus Y one का मतलब माइनस माइनस हो गया प्लस वन, ठीक है, अंदर फिर से प्लस, फिर से प्लस करेंगे तो अब एक्स थ्री आएगा, एक्स थ्री कितना है? माइनस के थ्री, और एक्स थ्री आने के बाद Y one minus Y two minus one minus six. अब इसको आप सोल्व करेंगे, ये आ गया एक बटे दो तो बाहर है और छः माइन माइनस माइनस हो गया प्लस, तो ये हो गया छः जमा पाँच, बाहर एक से ही गुना थी, और ये हो गया आपका माइनस पाँच जमा एक माइनस चार और ये माइनस चार, तो माइनस माइनस हो गए प्लस के सोलह, माइनस चार चौके सोलह ऐसे, ये हो गए माइनस छः माइनस वन माइनस छः, ये हो गए माइनस के सात, ये माइनस के सात और ये माइनस के तीन, तो माइनस माइनस प्लस और सात दिया इक्कीस, तो ये आ गया आपके पास एक बटे दो, और इनको अब आप जोड़ेंगे तो ये कितना आएगा आपके पास, छः और पाँच ग्यारह, इसको लिख ली ग्यारह सोलह और इक्कीस, ये अब आपके पास आ गया एक बटे दो, इनको जोड़ लीजिए, ये आएगा आपके पास अड़तालीस, और ये दो से भाग करोगे तो आपके पास आ गया चौबीस। तो चौबीस इकाई जो है इस त्रिभुज का क्या आ गया आपके पास, चौबीस वर्ग इकाई। जब भी क्षेत्रफल लिखेंगे तो किस में आता है, वर्ग मात्रक या वर्ग इकाई आप इसे लिख सकते हैं। तो ये क्या आ गया आपका इसका, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल जिसके निर्देशांक आपको दिए गए हैं। अब अगला करते हैं। अगले उदाहरण में आप देखिए, ये आप खुद करेंगे इस उदाहरण को, क्योंकि इसमें भी सिंपली निर्देशांक दिए हुए हैं और त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछा है, तो आप इसे कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इसमें एक ध्यान देने वाली बात क्या है कि जब आपने क्षेत्रफल निकाला, जैसे यहाँ चौबीस आया था ना, तो वहाँ जब आप हल करके लाएंगे तो वो माइनस दो आ गया। लेकिन आप ये देखिए कि किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो एक ऋणात्मक संख्या नहीं हो सकती है। क्षेत्रफल हमेशा जीरो जीरो होगा तो इसका मतलब रेखाएं संरेखी हो जाएंगी। त्रिभुज का क्षेत्रफल आपने पहले पढ़ा है ये।
लेकिन अगर माइनस में आया है तो आप इसे किसमें चेंज कर लेंगे, प्लस दो में कर लेंगे, क्योंकि क्षेत्रफल हमेशा एक प्लस की संख्या होती है, धनात्मक संख्या होती है। तो इसीलिए इस माइनस दो का संख्यात्मक मान हम क्या लेंगे, प्लस दो। तो अगर आपसे उत्तर पूछे इसका, तो इस जो ये निर्देशांक दिए हैं इनके, इनसे जो त्रिभुज बनेगी उसका जो क्षेत्रफल होगा वो होगा दो वर्ग मात्रक, ना कि माइनस दो। अगर आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कभी आता है माइनस दो पे उत्तर लगाएंगे तो वो आपका गलत हो जाएगा। इसका उत्तर कितना आएगा, दो वर्ग मात्रक। अब अगला उदाहरण देखते हैं। अगला जो उदाहरण है, तीन बिंदु दे रखे हैं से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए, अभी अभी मैंने आपको बताया ही था यही वाली बात कि अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो आ गया, अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो आ गया तो इसका मतलब त्रिभुज का अगर क्षेत्रफल जीरो आ गया, इसका मतलब रेखाएं कैसी हैं, वो त्रिभुज बनी ही नहीं है। अगर त्रिभुज नहीं बनी तो तीन बिंदु कैसे हैं, वो एक ही रेखा पर हैं। तीन बिंदु कैसे हैं, मान लीजिए ये पी क्यू आर बिंदु थे तो ये कैसे हैं, एक ही रेखा पर हैं। तो जब भी आपके पास त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो आ जाए तो अब हम क्या कहेंगे कि ये जो त्रिभुज है, ये ये बिंदु कैसे हैं, शीर्ष कैसे हैं, संरेखी हैं। ठीक है, तो जो उदाहरण नंबर तेरह है, अब आपके इस त्रिभुज का क्षेत्रफल हमें पता करना है। ठीक है, तो इसका करते हैं, चलो। P है हमारे पास माइनस एक दशमलव पाँच तीन, Q हमारे पास है छः कोमा माइनस दो और R हमारे पास है माइनस तीन कोमा चार। फिर से वही, अगर आप कंफ्यूज होते हैं तो X one Y one, X two Y two और एक्स थ्री और वाई थ्री। त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वो कितना हो जाएगा, एक बटे दो, पहले एक्स वन माइनस एक दशमलव पाँच, X one into Y two minus Y three, तो माइनस दो Y two minus Y three मतलब माइनस के चार, प्लस अब क्या आएगा एक्स टू, एक्स टू आ गया तो X three minus X one, तो एक्स थ्री कितना है ना, सॉरी वाई थ्री चार और माइनस वाई वाई वन कितना है माइनस तीन, प्लस अगला कितना है एक्स थ्री, एक्स थ्री कितना है आपके पास माइनस के तीन और अंदर कितना आएगा Y one minus Y two मतलब तीन माइनस माइनस के दो। तो ये हो गया। अब इसको हल करेंगे आप, ये आ गया आपके पास एक बटे दो माइनस के एक दशमलव पाँच और माइनस के छः। ठीक है, उसके बाद आपके पास जो आएगा प्लस चार माइनस तीन एक, एक गुणा में छः छः। अगला आ गया तीन माइनस माइनस प्लस पाँच और माइनस के पाँच प्लस के पाँच माइनस के तीन, तो ये हो गया माइनस के पंद्रह। अब आप इनकी गुणा कीजिए, एक बटे दो, वन पॉइंट फाइव गुणा में माइनस माइनस ये हो गया प्लस और ये आ गया नौ, ये पंद्रह छः के नब्बे, एक दशमलव छोड़ के लगेगा तो ये हो गया नौ और प्लस छः माइनस के पंद्रह, ये कितना आ गया एक बटे दो, नौ और छः पंद्रह माइनस पंद्रह, तो कितना आ गया आपके पास ये जीरो। तो यहाँ से आपने देखा कि त्रिभुज का जब हमने क्षेत्रफल निकाला इसका तो वो आ गया जीरो। तो ऐसी कोई त्रिभुज क्या आप बना सकते हो जिसका जीरो क्षेत्रफल हो? इसका मतलब है कि अगर ये त्रिभुज, अगर ऐसे शीर्ष दिए हैं जिनसे क्षेत्रफल जीरो आए त्रिभुज का, तो वो रेखाएँ कैसी हैं, संरेखी। अब देखिए इससे कोई क्षेत्रफल नहीं बन रहा है ना, तो ये कैसी रेखाएँ हो गई, संरेखी हो गई, मतलब एक ही रेखा पर हो गई ये तीनों बिंदु। अब अगला क्वेश्चन जो है, अब इसी कॉन्सेप्ट को वो बार बार घुमाएगा कि अगर संरेखी हैं तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिए, या त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा है तो पता कीजिए वो रेखाएँ बिंदु संरेखी हैं या नहीं हैं। इसी तरह से अब इसी को घुमाएगा। तो अगला उदाहरण अब आप देखिए, अगला उदाहरण है के का मान ज्ञात कीजिए यदि ये बिंदु संरेखी हैं। संरेखी हैं मतलब त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो है। अब आप ये बात समझ जाइए कि यदि इसने दे रखे हैं बिंदु ए, ए है आपका दो तीन, बी, बी है आपका चार और के, और सी के जो निर्देशांक हैं वो हैं छः और माइनस के तीन। अब इसने कहा है कि ये आपस में संरेखी हैं, संरेखी हैं इसका मतलब त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, जीरो। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो का मतलब एक बटे दो एक्स वन मतलब दो, आगे आ जाएगा के जमा तीन, X two minus X three, minus minus हो जाएगा प्लस। अब अगला आएगा एक्स टू, एक्स टू कितना है आपके पास चार, एक्स टू आ गया, इधर से आएगा माइनस थ्री, एक्स टू यहाँ लेने के बाद Y three minus Y one, तो माइनस थ्री इधर से भी minus three plus X three ये कितना है छः, और Y two Y one minus Y two मतलब थ्री माइनस के, और ये किसके बराबर दे रखा है जीरो के। अब इसको हल कीजिए, एक बटे दो अंदर कितना बचेगा दो के जमा तीन दूनी हो गया छः, और माइनस के छः, तीन और तीन छः, माइनस के छः और प्लस के चार गुणा में है तो आ गया माइनस के चौबीस प्लस छः तीय अट्ठारह, इससे गुणा करी और इधर आ गया माइनस का छः के बराबर जीरो।
अब यहाँ देखिए अठारह और छः चौबीस, प्लस के चौबीस माइनस के चौबीस, ये हो गए ज़ीरो, तो ये आपस में कट गए सारे, ठीक है। तो एक बटे दो इधर बच गया दो के माइनस के छः के, तो कितने बचे माइनस के चार के बराबर ज़ीरो, दो दूनी चार, तो यहाँ से के का मान कितना आ गया, बात ये है के का मान आ गया ज़ीरो, क्योंकि उधर जाके वो ज़ीरो हो जाएगा। तो बस अब ये उत्तर आ गया आपका। के का उसने मान पूछा था, के का मान हमारा आ चुका है। अब अगला उदाहरण देखिए। अगला उदाहरण जो है वो है, यदि इस निर्देशांक दिए हुए हैं, एक चतुर्भुज ए बी सी डी के शीर्ष हैं तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालिए। अब ये तो बहुत ही आसान हो गया क्योंकि आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना आ गया। यदि निर्देशांक दिए हुए हैं तो आप उस चतुर्भुज का भी क्षेत्रफल निकाल सकते हो जिसके निर्देशांक दिए हैं। उदाहरण नंबर हम पंद्रह करते हैं। एक चतुर्भुज है, मान लीजिए किसी भी तरह से है कोई चतुर्भुज, मान लीजिए ये कोई चतुर्भुज बन गई, इसके निर्देशांक हैं ए बी सी और डी, इसके शीर्ष हैं और इनके निर्देशांक आपको दिए हैं और इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल पूछा है। तो आप क्या कीजिए, या तो ये वाला विकर्ण या फिर दूसरा विकर्ण ए सी खींच लीजिए। और अब आपको ए बी सी के निर्देशांक, ए बी डी के निर्देशांक दिए हुए हैं, तो आप क्या त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। उसी तरह से आप त्रिभुज बी डी सी का क्षेत्रफल भी निकाल सकते हैं। दोनों का क्षेत्रफल, क्योंकि निर्देशांक दिए हैं, क्षेत्रफल आपको निकालना आता है त्रिभुज का, तो दोनों का क्षेत्रफल निकाल के दोनों को अगर जोड़ देंगे तो किसका क्षेत्रफल आ जाएगा हमारे पास, इस चतुर्भुज का क्षेत्रफल आ जाएगा। अब इसे हम करके देखते हैं एक सवाल को। ए के जो निर्देशांक वो आपको दिए हैं माइनस पाँच और सात इधर से दिए हैं, माइनस चार माइनस पाँच इधर से दिए हैं, डी के जो आपको दिए हैं चार और पाँच, और जो सी है इसके आपको दिए हैं माइनस एक और माइनस के छः, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, पहले त्रिभुज ए बी और डी का क्षेत्रफल निकालेंगे। किसी को भी एक्स वन वाई वन आप मान सकते हो, एक लो और बाकी दो को वाई को उसमें से घटा दो, तो ये कितना आएगा एक बटे दो। त्रिभुज का क्षेत्रफल ले रहे हैं हम, तो पहले लेंगे हम एक्स वन लेते हैं, तो हमने मान लिया कि ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, सॉरी एक्स वन और वाई वन। अगले हो जाएंगे एक्स टू वाई टू, ये एक्स टू वाई टू और ये एक्स थ्री और वाई थ्री। तो पहले क्या लिखते हैं हम, X one Y two minus Y three minus five minus five, तो ये हो गया माइनस फाइव और माइनस फाइव प्लस अब यहाँ पर आएगा एक्स टू, एक्स टू कितना है माइनस फोर, अगला कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच माइनस सात, अब उससे अगला कितना आएगा अब एक्स थ्री, वो कितना है चार, उधर कितना हो जाएगा सात जमा पाँच, ठीक है। तो इसको आप सोल्व करेंगे तो ये आ गया एक बटे दो माइनस पाँच माइनस पाँच माइनस के दस, माइनस दस गुणा माइनस पाँच प्लस के पचास, प्लस ये हो गया माइनस के दो माइनस के चार, तो माइनस माइनस प्लस और चार दूनी आठ। अगला सात और पाँच बारह, बारह गुणा चार कितना हो गया अड़तालीस, तो ये आपके पास कितना आ गया एक सौ छः और नीचे पहले दो और ये कितना आ गया तिरपन। किसका क्षेत्रफल आ गया त्रिभुज ए बी डी का। इसी तरह से हम बी डी सी का क्षेत्रफल निकालेंगे, जैसे ये आपने निकाला है निर्देशांक दिए हों तो, तो बी डी सी का क्षेत्रफल निकालिए। बी डी सी का जो क्षेत्रफल निकलेगा उसमें आप किसी को भी एक बार एक्स वन वाई वन मान के शुरू कर शुरू कर लीजिए। तो यहाँ से अब ये एक्स वन है और ये वाई वन है, ये है एक्स टू और वाई टू और एक्स थ्री और वाई थ्री। तो पहले एक्स वन माइनस चार और कितना आएगा, एक्स वन आ गया तो X two minus X three, ना sorry Y two minus Y three, तो माइनस छः और माइनस पाँच, माइनस छः माइनस पाँच, माइनस अब प्लस में एक्स टू आता है लेकिन ये माइनस में है तो ये हो जाएगा माइनस वन, यहाँ पहले से ही लिख दें, और अंदर आ जाएगा आपका फाइव प्लस फाइव, अंदर हो जाएगा फिर से फोर और ये दूसरा है माइनस पाँच जमा छः, तो कितना आ गया आपके पास ये एक बटे दो, ये आ गया आपके पास चौवालीस माइनस दस जमा ये हो गया चार। जोड़ोगे इसको चौवालीस और चार अड़तालीस, अड़तालीस में से फिर दस को माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा अड़तीस, अड़तीस और नीचे है दो, तो ये कितना आ गया उन्नीस। वर्ग मात्रक, वर्ग मात्रक तो यहाँ भी चलेगा, तो ये दोनों आ गए। तो अब आपसे अगर चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल पूछे, चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल अगर पूछें तो वो कितना हो जाएगा तिरपन जमा उन्नीस, वो कितना आ गया आपके पास, तिरपन जमा उन्नीस कितना होता है बहत्तर। ये हो गया आपके पास वर्ग मात्रक, मात्रक मतलब जो भी मात्रा आपको दी हो, मतलब सेंटीमीटर किलोमीटर जो भी दिया हो उसी में आप इसको ले लेंगे। तो ये आपका सवाल हो गया यहाँ से। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर निकालना आता है तो दोनों को जोड़कर हम चतुर्भुज का क्षेत्रफल भी निकाल सकते हैं। इसी तरह से यदि आपको मान लीजिए पंचभुज दिया होता है इस तरह से, तो क्या आप इसका भी क्षेत्रफल निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। हम क्या करेंगे, ये लीजिए, ये लीजिए, अब कितनी त्रिभुज बन गई, निर्देशांक तो इनके दिए होंगे, ठीक है, एक त्रिभुज, दो त्रिभुज, तीन त्रिभुज, तीनों को जोड़ दीजिए, इस पंचभुज का क्षेत्रफल आ जाएगा।
उसी तरह से अगर कोई और आकृति दे, षटभुज दे, सप्तभुज दे, अष्टभुज दे, कोई भी दे, उसी को आप त्रिभुजों में बांटो और उस उस आकृति का आप क्षेत्रफल निकाल सकते हो। तो इस तरह से आपके पास आसान रहेगा क्योंकि निर्देशांक तो दिए जाएँगे। निर्देशांक दिए जाने के बाद आप उस आकृति का क्षेत्रफल निकाल सकते हो। प्रश्नावली में इसी तरह के सवाल हैं आपके पास। मान लीजिए आपके पास कोई षटभुज दिया है। एक ये लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं हम। ये षटभुज दिया है, इसका क्षेत्रफल पूछे। यदि आपको ए बी सी डी ई और एफ़ के जो है निर्देशांक दे तो हम क्या करेंगे, इसको त्रिभुज में बना दीजिए, इसको भी त्रिभुज में बना दीजिए और इसको और इसको मिला दीजिए। तो अब आपके पास कितनी त्रिभुज बन गई? एक ये वाली त्रिभुज, ये वाली, एक त्रिभुज ये वाली और एक त्रिभुज ये वाली, ठीक है, और एक त्रिभुज ये वाली। इन चारों त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है आप निकाल लेंगे और उसको जोड़ेंगे तो इस षटभुज का क्षेत्रफल जो है आपके पास आ जाएगा। तो इस तरह से आप प्रश्नावली के सवालों को भी हल कर सकते हैं और इसी के साथ ये जो चैप्टर है आपका ये ख़त्म हो जाता है। तो उम्मीद है आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा निर्देशांक ज्यामिति। अगर परीक्षा की दृष्टि से देखें तो भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से एक क्वेश्चन पक्का आता है जहां आपसे क्षेत्रफल निकलवाया जाता है, त्रिभुज का या समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकलवाया जाता है। और अगर छोटे प्रश्नों में देखें तो आपसे वहाँ पर दूरी का सूत्र या विभाजन सूत्र लगा के आपसे उसके निर्देशांक पूछे जाते हैं बिंदुओं के। तो आप इसे ध्यान से कीजिए, अच्छे से कीजिए, प्रैक्टिस ज़्यादा कीजिए। जितने ज़्यादा क्वेश्चन आप अपने हाथों से हल करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा। ठीक है, इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे, आप स्वस्थ रहें। Thank you.